मेरे गुरू अर्विन केजरिवाल जी का धन्यवाद करना चाहती हूँ जिनों ने मुझे इतनी बड़ी जिम्मेदारी दी और इस जिम्मेदारी के लिए मुझे भरोसा किया ये सिर्वाम आदमी पार्टी में हो सकता है अर्विंद केजरीवाल जी के नितृत्व में हो सकता है कि एक first time politician एक राज्य की मुख्यमंत्री बने मैं एक सामान्य परिवार से आती हूँ शायद किसी और पार्टी में होती तो चुनाव की टिकेट भी नहीं मिलती लेकिन अर्विंद केजरीवाल जी ने मुझे भरोसा किया मुझे विधायक बनाया मुझे मंत्री बनाया और आज मुख्यमंत्री बनने की जिम्मेदारी दी है मैं खुश हूँ कि अर्विंद केजरीवाल जी ने मुझे इतना भरोसा किया है लेकिन जितना सुखाज मेरे मन में है आज इससे बहुत ज़्यादा दुख भी मेरे मन में है दुख इसलिए कि दिल्ली के लोक्रिय मुख्यमंतरी मेरे बड़े भाई अर्विन केजरीवाल जी आज इस्तीफा दे रहे हैं मैं आज ये जरूर कहना चाहती हूँ आम आदमी पार्टी के सभी विधायकों की तरस से दिल्ली की दो करोड जनता की तरस से कि दिल्ली का एक ही मुख्यमंतरी है और उस मुख्यमंतरी का नाम अर्विन केजरीवाल है भारतिय जनता पार्टी ने पिछले दो साल से अर्विन केजरीवाल जी को परिशान करने की उनके खिलाव शड़ियंतर रचने की कोई कसर नहीं छोड़ी एक ऐसा आदमी जो अपनी आई आरेस क्मिशनर की नौकरी ठुकरा सकता था एक ऐसा आदमी जो एक नई पुलिटिकल पार्टी से पहली बार चुनार लड़के मुख्यमंत्री पद से इस्तीफा दे सकता था ऐसे आदमी पर ऐसे इमानदार आदमी पर भारतिय जनता पार्टी ने भरष्टाचार के आरोफ लगाए जूटे केस किये फरजी केस किये अपनी एजनसीज एडी को सी बी आइकोन के पीछे छोड़ दिया उनको जूटे मुकदमे में छे महीने तक जेल में रखा आखिर कर सुप्रीम कोट ने उन्हें जमानत दी और सुप्रीम कोट ने सिर्व उनको जमानत नहीं दी सुप्रीम कोट ने केंदर सरकार के मुँपे तमाचा मारा उनकी एजनसीज के मुँपे तमाचा मारा उनने कहा कि इनकी एजनसीज केंदर सरकार की एजनसीज एक किंज्रे में पैद कैद तोते की तरह हैं और अर्विंद केजरीवाल जी की गिरफतारी गलत थी अगर अर्विंद केजरीवाल जी की जगां कोई और मुख्यमंत्री होता कोई और नेता होता तो वो दो मिनट नहीं सोचता मुख्यमंत्री की कुरसी बेठने के बारे लेकिन अर्विंद केजरीवाल जी ने वो किया जो आज तक इस देश का इतिहास तो छोड़िये शायद दुनिया की इतिहास में किसी नेता ने ना किया हो उन्होंने कहा कि मेरे लिए सिर्फ सुप्रीम कोट का फैसला काफी नहीं है मैं जनता की अदालत में चाहूंगा जब दिल्ली की जनता मुझे कहेगी कि हम तुम्हें मुख्यमंत्री के रूप में देखना चाहते हैं जब दिल्ली की जनता कहेगी कि तुम इमानदार हो तब मैं मुख्यमंत्री की कुरसी पे बैठूँगा मुझे नहीं लगता कि हमें लोक्तंत्र के इतिहास में ऐसा कोई त्याग का उधारन मिलेगा कि अर्विन केजरिवाल जी ने स्तीफा दे दिया है वो रोने लग गई उन्होंने कहा कि वो मेरे बेटे की तरह है उसको इतना परेशान किया है उसको इतना परेशान किया है उसको जूटे केस लगाए और उन्हों भुजर्द महिला ने कहा कि मैं घर घर जाओंगी मैं घर घर जाके लोगों को कहूंगी कि मुझे अपने बेटे को ही मुख्यमंत्री बनाना है